नमस्कार, NAGPUR_HULCHAL में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं NAGPUR की विविध हलचल पर।
बुधवार को महाराष्ट्र सरकार के मंत्रिमंडल की बैठक में एक बड़ा फैसला लिया गया। इस फैसले के तहत यह आदेश दिया गया कि अब से राज्य की सभी दुकानों में नाम के बोर्ड मराठी भाषा में लगाने पड़ेंगे। सीधे शब्दों में बताएं तो अब से हर दुकानदार को अपनी दुकान का नाम मराठी में लिखना होगा। साथ ही दुकान पर लगी पट्टी में मराठी भाषा में लिखा हुआ नाम बड़े अक्षरों में लिखना होगा। बोल्ड अक्षरों में दुकानों के नाम लिखने का आदेश खासतौर पर उन दुकानदारों के लिए दिया गया है। नाम की पट्टी बड़े अंग्रेजी के अक्षरों में लिखी हुई होती थी और खानापूर्ति के लिए किसी एक साइड में मराठी में छोटे अक्षरों में नाम लिखे जाते थे। दरअसल यह फैसला 2017 में ही लिया गया था, लेकिन व्यवहारिक दृष्टिकोण से यह सही तरीके से लागू नहीं हो पा रहा था। मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे के नेतृत्व में बुधवार को हुई मंत्रिमंडल की बैठक में इस आदेश को असरदार तरीके से लागू करने का फैसला लिया गया है। इस निर्णय पर राज्य के छोटे बड़े दुकानदारों ने मिश्रित प्रतिक्रिया दी है। हमारे देश की भौगोलिक स्थिति ऐसी है जहां साल में औसतन 300 दिन धूप आती है। प्राकृतिक ईंधन कम हो रहा है और पेट्रोल डीजल की कीमतें लगातार बढ़ रही है। प्रति यूनिट बिजली की कीमत आम जनता का कमर तोड़ रही है। ऐसे में सौर ऊर्जा एक नया विकल्प दिख रहा है। मनपा परिवहन विभाग ने बस स्टैंड पर सौर ऊर्जा के जरिए विभिन्न उपकरण चलाने की पहल की है। फिलहाल हिंगना रोड स्थित ऑरेंज सिटी डिपो में 17 किलोवोल्ट बिजली उत्पादन क्षमता का सौर ऊर्जा प्रकल्प लगाया गया है। यहाँ के कार्यालयीन काम के लिए सौर ऊर्जा से उत्पन्न होने वाली बिजली का ही उपयोग किया जाएगा। विभाग की योजना संपूर्ण डिपो को सौर ऊर्जा से चलाने की है। इससे बिजली की भारी बचत होने का अनुमान है, लेकिन इस अनुमान और हकीकत में एक बहुत बड़ा अंतर है और इसी अंतर में छिपा है गहरा राज। जी हाँ, जिसमें करोड़ों नहीं अरबों का खेल है। कुछ ऐसा ही निर्णय कृषि उत्पन्न बाजार समिति ने भी लिया और कलमना मंडी में सोलर पैनल लगाने की तैयारी कर ली। मंडी के व्यापारियों को बताया गया कि सोलर पैनल लगाने के बाद भारी भरकम बिजली बिल से राहत मिलेगी, लेकिन व्यवहारिक दृष्टिकोण से यह अब भी उतना उपयोगी साबित नहीं हो रहा है। स्वामी विवेकानंद ने आध्यात्म के माध्यम से युवाओं को आत्मनिर्भरता की सीख दी और सामाजिक नेतृत्व करने के लिए प्रेरणा प्रदान की। भारत को आत्मनिर्भर बनाने के लिए युवाओं को विवेकानंद की दृष्टि को अपनाने की आवश्यकता है। यह विचार महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर रजनीश कुमार शुक्ल ने व्यक्त किए। विश्वविद्यालय में 12 जनवरी को स्वामी विवेकानंद की जयंती राष्ट्रीय युवा दिवस के रूप में मनाई गई। इस उपलक्ष्य में विश्वविद्यालय की राष्ट्रीय सेवा योजना की ओर से आत्मनिर्भर भारत और युवा सामाजिक नेतृत्व विषय पर तरंगाधारित राष्ट्रीय संगोष्ठी का आयोजन किया गया।
कार्यक्रम की अध्यक्षता विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर रजनीश कुमार शुक्ल ने की। कार्यक्रम में वक्ता के रूप में दीनदयाल शोध संस्थान के संगठन सचिव अभय महाजन उपस्थित थे। कुलपति प्रोफेसर शुक्ल ने अपने अध्यक्षीय उद्बोधन में कहा कि लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक, महात्मा गांधी, नेताजी सुभाष चंद्र बोस, पंडित मदन मोहन मालवीय आदि नेताओं पर स्वामी विवेकानंद के विचार दर्शन का प्रभाव रहा है। स्वामी विवेकानंद ने अन्यों के विकास को लक्ष्य बनाकर स्वयं का विकास करने का विचार रखा और इसी विचार को युवाओं को आत्मसात करने की प्रेरणा दी। युवाओं के लिए उनके विचार सर्वोत्तम आदर्श एवं प्रेरक है। ग्रीन एंड क्लीन फाउंडेशन और वीरा फाउंडेशन द्वारा संयुक्त रूप से वृक्षारोपण व स्वच्छता अभियान चलाया गया। इस कार्यक्रम में सौ वृक्ष लगाकर परिसर स्वच्छ किया गया। लगाए गए सौ पौधों का पालकत्व वहां के रहवासियों को दिया गया। इस कार्यक्रम में प्रमुखता से विनीत ठाकरे, संदीप सरोदे, कांता गोरमारे, दीपक पोहनकर, मुकेश पाटिल, निरंजन वानखेड़े, शारदा उइके, छाया पोहनकर, नीलिमा बोरकर, वीरा फाउंडेशन के संस्थापक सुनील वदस्कर, ऋषभ वानखेड़े और एजी इंफ्रा एनविरो के शशांक चौबे द्वारा ग्रामीणों को स्वच्छता पर संबोधन और मार्गदर्शन किया गया। ग्रीन एंड क्लीन फाउंडेशन के संस्थापक संदीप मानकर, नवनीत सिंह बासिन, स्वप्निल येरपुरे, राहुल छाबरा, राजाभाऊ ठकनाइक, अमन कानोजे, राजेश सवादिया, अनुराग बिसेन, भोला थोरी, अभिषेक धरणीधर, मोनिका मोटवानी, पंकज त्रिवेदी, दिनेश करमचंदानी, सरिता राजूरकर, राहुल गवई, अनिकेत तकरखेड़े, भरत शाहू, गोपाल पेटकर, कौशिक सुरेश गंदेवर, विक्रम रेड्डी, अमन कनोजिया, सचिन उइके, लक्ष्मीकांत पडोले, राहुल ठाकुर, नीरज कनोजिया, कपिल मोहोड़, शिवकुमार शाहू, श्रेष्ठ चौरसिया, पंकज त्रिवेदी, राहुल गवई, अनुराग नेवारे, रामजोत सिंह बसीन, जयेश बेडेकर, मंगेश मेश्राम, संकेत तायवाड़े, करुण जयतवार, गोविंद वराले, किरण इंगोले, शिवम कानोजे, सचिन उइके, भरत, मनोज करवतकर, विक्रम रेड्डी, नीलेश चौधरी, ज्योत्सना कुरेकर, विलास गायकवाड़, उमेश हेडाऊ आदि उपस्थित थे। दयानंद आर्यकन्या महाविद्यालय के राष्ट्रीय सेवा योजना द्वारा स्वामी विवेकानंद की जयंती राष्ट्रीय युवा दिवस के रूप में ऑनलाइन मनाई गई। कार्यक्रम की अध्यक्षता प्राचार्य डॉक्टर श्रद्धा अनिल कुमार ने की। प्राचार्य ने कहा कि स्वामी विवेकानंद के अनुसार शिक्षा ऐसी हो जिससे बालक का शारीरिक, मानसिक एवं आत्मिक विकास हो सके। शिक्षा ऐसी हो जिससे बालक के चरित्र का निर्माण हो, मन का विकास हो, बुद्धि विकसित हो तथा बालक आत्मनिर्भर बने। बालक एवं बालिका को समान शिक्षा देनी चाहिए। कार्यक्रम में एनएसएस की छात्राओं द्वारा स्वामी विवेकानंद की जीवन पर विचार प्रस्तुत किए गए। कार्यक्रम का संचालन शीतल तुरुक कमाने एवं आभार प्रदर्शन कोमल चौहान द्वारा किया गया। कार्यक्रम में बड़ी संख्या में शिक्षिकाएं एवं छात्राएं उपस्थित थी।
NAGPUR मंडल के अंतर्गत मंडल के सभी रेलवे स्टेशनों पर रेल परिसरों में यात्रियों तथा कर्मचारियों को कोविड संक्रमण से बचाव हेतु प्रत्यक्ष स्तर पर प्रयास किए जा रहे हैं। रेल यात्रियों एवं कर्मचारियों को कोविड 19 की संक्रमण से बचाव हेतु मंडल में नियमित साफ सफाई तथा सैनिटाइजेशन कार्य भी किया जा रहा है। इसके तहत मंडल के सभी कार्यालयों, यात्री प्रतीक्षालयों, टिकट घरों, प्लेटफॉर्म, बैठक स्थलों सहित यात्रियों के पहुंच वाले सभी जगहों पर तथा रेल परिसरों की साफ सफाई तथा सैनिटाइजेशन नियमित रूप से किया जा रहा है। साथ ही मंडल के सभी प्रमुख स्टेशनों में पैसेंजर अनाउंसमेंट सिस्टम तथा अन्य माध्यमों से कोरोना से बचाव के लिए सरकार द्वारा जारी नियमों का सख्ती से अनुपालन करने हेतु यात्रियों को जागरूक किया जा रहा है। यात्रियों को मास्क पहनने, बार-बार हाथ धोने, नियमित रूप से सैनिटाइजेशन का प्रयोग करने, एक दूसरे से दो गज की दूरी बनाए रखने का आग्रह किया जा रहा है। मंडल रेल प्रबंधक मनिंदर उप्पल ने यात्रियों व रेल कर्मियों से अपील की है कि वे कोरोना से बचाव के लिए सरकार द्वारा जारी सभी नियमों का सख्ती से पालन करें तथा संक्रमण से स्वयं बचे व दूसरों को संक्रमित होने से बचाएं। मकर संक्रांति में भले ही एक दिन बचा हो, लेकिन पतंगबाजों का जुनून अभी से नजर आने लगा है। कभी मनोरंजन के तौर पर उड़ाई जाने वाली पतंग आज पतंगबाजी के रूप में एक रिवाज, परंपरा और त्योहार का पर्याय बन गया है। लेकिन व्यावसायिकता ने इस मनोरंजन को रक्तरंजित कर दिया है। पतंगों की डोर से सांसों की डोर भी कट रही है, जिसमें लहूलुहान हो रहा है। लेकिन तमाम प्रतिबंधों के बावजूद खूनी मांझे पर रोक लगा पाना मुश्किल हो रहा है। हालांकि राष्ट्रीय हरित प्राधिकरण, न्यायालय और प्रशासन ने नायलॉन मांझे पर रोक लगाई है, लेकिन अभी भी नायलॉन मांझा की चोरी से बिक्री जारी है। आकाश में इस बार देसी क्रांति दिखाई देंगी। बच्चा पार्टी से लेकर युवा वर्ग मकर संक्रांति के लिए तैयार है। अब देखना होगा कि आसमान में कौन किसकी पतंग काटेगा। क्या वाकई पतंग कटेगी या आकाश में मुक्त रूप से विचरण करने वाले बेजुबान पंछी कटेंगे। चीनी नायलॉन मांझे का सब लोग मिलकर सामूहिक बहिष्कार करेंगे तो उसे खरीदने वाला तो क्या दुकानदार भी उसे बेच नहीं सकेगा। पतंग काटने के बाद वही मांझा पेड़, बिजली के खंभे, बिल्डिंग के टीवी केबल और उड़ान पुलों पर झालर की तरह दिखाई देता है, जो खतरनाक साबित हो सकता है। Nag Vidarbha chambers of commerce Vidarbha के 13 लाख व्यापारियों की अग्रणी व शीर्ष संस्था है तथा चेंबर सदैव व्यापारी समुदाय के हितार्थ सरकारी एवं गैर सरकारी संस्थाओं के साथ समन्वय बनाकर एक तरीके से सेतु का कार्य करता आ रहा है। आगामी फरवरी माह में केंद्रीय वित्त मंत्रालय द्वारा वर्ष 2022-23 के लिए बजट प्रस्तुत होने वाला है। चेंबर के अध्यक्ष अश्विन मेहाड़िया ने वित्त मंत्रालय को भेजे गए प्रतिवेदन द्वारा मांग करते हुए कहा कि सरकार ने छोटी कंपनियों के लिए आयकर की दर 25 प्रतिशत तय की है तथा पार्टनरशिप फर्म के लिए आयकर की दर है 30 प्रतिशत। सरकार ने छोटी कंपनियों की तरह पार्टनरशिप फर्म के लिए भी आयकर का दर 25 प्रतिशत करना चाहिए। आयकर के प्रावधान 44 के तहत पार्टनरशिप फर्म में पार्टनरों को फर्म से अपना मानधन तथा उसके ब्याज पर आयकर में छूट देना चाहिए। चेंबर के उपाध्यक्ष अर्जुन दास आहूजा ने कहा कि चेंबर्स द्वारा काफी समय से व्यक्तिगत आय में आयकर के प्रावधान से छूट की सीमा बढ़ाने की मांग की जा रही है। लघु एवं मध्यम व्यापारियों तथा नौकरी पेशा व्यक्ति के हितों को ध्यान में रखते हुए पाँच लाख रुपए तक वार्षिक आय को पूर्णतः छूट देना चाहिए। महमूदा शिक्षण व महिला ग्रामीण विकास बहुउद्देशीय संस्था में ग्रामीण विकास मंत्रालय के अंतर्गत दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल योजना में राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया गया। 12 जनवरी को पूरा देश राष्ट्रीय युवा दिवस स्वामी विवेकानंद की जयंती पर मनाता है, क्योंकि उनके विचार हमेशा से युवाओं को प्रेरित करते आ रहे हैं। इस कार्यक्रम में पूर्व कैबिनेट मंत्री doctor Anees Ahmed, director central India law college doctor S M Rajan तथा डीडीयू जी के वाई डायरेक्टर तुषार मेश्राम उपस्थित थे। डॉक्टर अनीस अहमद ने अपने भाषण में कहा कि स्वामी विवेकानंद अपने शक्तिशाली व तर्कयुक्त विचारों से सामने वालों का नजरिया बदलने की क्षमता रखते थे। उनकी इसी प्रभावशाली व्यक्तिमत्व और दुनिया में भारत की एक अलग पहचान बनाने के लिए देश उन्हें उनकी जयंती पर नमन करता है। तुषार मेश्राम ने अपने भाषण में बताया कि स्वामी विवेकानंद युवाओं के लिए प्रेरणा स्रोत है। वे हमेशा युवाओं को निराशा से भरे जीवन को ऊर्जा से भरने के लिए प्रोत्साहित करते थे। उनका कहना था, एक समय में एक काम करो और ऐसा करते समय अपनी पूरी आत्मा उसमें डाल दो और बाकी सब कुछ भूल जाओ। युवाओं को विवेकानंद के विचारों से प्रेरणा लेकर अपने भविष्य को सफल बनाना चाहिए। देवता लाइफ फाउंडेशन के तत्वाधान में वंदे मातरम रक्तदान महायज्ञ का आयोजन धरमपेठ में स्वामी आर्केड स्थित कार्यालय में किया गया। रक्तदाता सम्मान समारोह में मंच पर पुलिस उपायुक्त गजानन राजमाने, बजाज नगर पुलिस स्टेशन की वरिष्ठ पुलिस निरीक्षक Shubhangi Deshmukh, GH Raisoni law college की प्राचार्य सोना कुमार, संस्था के उपाध्यक्ष किशोर बावने, उपाध्यक्ष कस्तूरी बावने एवं धरमपेठ महिला बैंक की अध्यक्षा नीलिमा बावने उपस्थित थी। रक्तदाता सम्मान समारोह में विशेष रूप से रक्तदान के क्षेत्र में निरंतर सेवारत रक्तदाता नरेंद्र सतीजा को डीसीपी गजानन राजमाने ने स्मृति चिन्ह प्रदान कर सम्मानित किया। अपने संबोधन में उन्होंने रक्तदान का महत्व पर प्रकाश डालते हुए कहा कि वे एक नियमित रक्तदाता है। साथ ही उन्होंने पुलिसकर्मियों के जीवन पर मार्मिक उद्बोधन दिया। कार्यक्रम का संचालन अनद्या वैग ने किया। आभार विवेक जुगादे ने माना। कार्यक्रम में अरुणा पुरोहित, डॉक्टर रवि गिरे, अशोक पत्की, चंद्रशेखर वसुले, छाया शुक्ला आदि की उपस्थिति रही।
ऑल इंडिया मजलिस ए इत्तेहादुल मुस्लिमीन द्वारा बाबू हरदास एलन की पुण्यतिथि के उपलक्ष्य में रविवार कामठी प्रभाग 16 में निशुल्क मेडिकल कैंप का आयोजन किया गया। इस कैंप में मुख्य चिकित्सक doctor Hemant Bhanarkar, doctor Shreyas Dhawade, doctor Akshay Sarode, doctor Masood Rizvi सहित अन्य तकनीकी सहायकों ने अपनी सेवाएं प्रदान की। कलमना रोड स्थित सेफक्योर हॉस्पिटल में आयोजित इस कैंप में कुल 350 मरीजों ने अलग अलग उपचारों के लिए पंजीकरण करवाया था। एआईएमआईएम के जिला अध्यक्ष शाकिबुर रहमान, कामठी शहर अध्यक्ष हाजी मोहम्मद आरिफ के मार्गदर्शन में तथा कामठी तालुका अध्यक्ष मुजाहिद अनवर, कामठी शहर कार्याध्यक्ष इस्माइल पटेल, वसीम अख्तर व स्टूडेंट विंग कामठी शहर अध्यक्ष नदीम अख्तर की देखरेख में इस कैंप का आयोजन किया गया। इस अवसर पर अफजल अंसारी, जावेद तंवर, रिजवान परवेज, सादिकीन हैदर, मंगेश मेश्राम, मोहम्मद तस्लीम, साबिर अंसारी, अब्दुल करीम, मोहम्मद मुजम्मिल, जिया ठेकेदार, काशिफ नौशाही, फैजान नौशाही, जिशान नौशाही, राज नौशाही, इमरान नौशाही, राशिद नौशाही, मकबूल अहमद, मुसव्विर जमाल, मोहम्मद सैफ आदि पदाधिकारी व कार्यकर्तागण मौजूद थे। महामेट्रो द्वारा ऑरेंज लाइन मार्ग पर कस्तूरचंद पार्क सीताबर्डी इंटरचेंज खापरी तथा एक लाइन मार्ग पर सीताबर्डी इंटरचेंज से लोकमान्य मेट्रो स्टेशन के बीच सुबह साढ़े छह बजे से लेकर रात के नौ बजे तक हर पंद्रह मिनट में मेट्रो ट्रेनों की आवाजाही संचालन शुरू है, जिनमें वर्धा मार्ग पर Congress Nagar, Rahate colony, Ajni Chowk, Chhatrapati Chowk, Jaiprakash Nagar, Ujjwal Nagar, airport south airport, new airport और खापरी मेट्रो स्टेशन और zero mile freedom park, Kasturchand park तथा हिंगना मार्ग पर Jhansi Rani Chowk, institute of engineers, Shankar Nagar Chowk, LED Chowk, Dharampeth college समेत विभिन्न मेट्रो स्टेशनों का समावेश है। Nagpur मेट्रो रेल परियोजना के अंतर्गत Kasturchand park, Sitabuldi interchange, Khapri metro station और आगे मिहान मेट्रो डिपो, साथ ही सीताबर्डी इंटरचेंज से लोकमान्य नगर दरमियान मेट्रो स्टेशन और आज हिंगना डिपो तक मेट्रो ट्रेन का संचालन शुरू रहता है। मेट्रो रेल का संचालन 25,000 वोल्ट के बिजली के तार द्वारा किया जाता है। यदि पतंग का मांझा इन बिजली के तारों में उलझ जाए तो करंट इस मांझे के जरिए सीधे पतंग उड़ाने वाले तक पहुंचकर उसे जख्मी कर सकती है या वह मर भी सकता है। अतः महामेट्रो प्रशासन ने मेट्रो रेल मार्ग पर पतंगबाजी से बचने का आह्वान किया है। अखंड भारत विचार मंच की ओर से स्वामी विवेकानंद जयंती व मंच का स्थापना दिवस के अवसर पर मानकापुर के कार्यालय में कार्यक्रम आयोजित किया गया। इस अवसर पर मंच ने 300 जरूरतमंद लोगों में कंबल व चादर का वितरण किया। सर्वप्रथम स्वामी विवेकानंद की तस्वीर पर माल्यार्पण किया गया। इसके पश्चात उनके विचारों और कार्यों पर मंच के अध्यक्ष मनोज कुमार सिंह ने प्रकाश डाला। इस अवसर पर कंबल के साथ साथ आवश्यक खाद्य सामग्री का वितरण भी किया गया। कार्यक्रम की सफलता के लिए उपाध्यक्ष भागवत सिंह खंगार, दीपक पांडे, लोकनारायण पांडे, मुन्ना पांडे, रामाश्रय मिश्रा, मदन दुबे, कमलेश राय, रुपेश राय, रणविजय सिंह, अजय मोहबे, आमोद राय, विकी पांडे, मीता गुप्ता, विनोद ढोबले, संतोष दुबे, श्रीकांत देशमुख सहित अन्य सभी पदाधिकारियों ने प्रयास किए। पूर्व Nagpur विधानसभा क्षेत्र में सूर्यनगर स्थित वुमन गार्डन में राजमाता जिजाऊ साहेब की जयंती मनाई गई। सर्वप्रथम प्रभाग 24 के नगर सेवक व पूर्व मनपा सभापति प्रदीप पोहाने ने जीजामाता की मूर्ति पर माल्यार्पण कर आदरांजलि अर्पित की। इस अवसर पर संदीप दखनकर, रेखा रायकवाड़, शिल्पा मोटघरे, वसुंधरा काटोले, कमर अकरे, सुचिता क्षीरसागर, अंजू येंगले, चैताली तरोड़ीकर, शशिकला निनावे, हंसारबे पटेल, जमुना राठौड़ आदि उपस्थित थे। महाराष्ट्र सेवानिवृत्त पुलिस अधिकारी कल्याणकारी एसोसिएशन Nagpur की वर्ष 2021-22 से वर्ष 2025-26 तक पांच वर्षीय कार्यकाल के लिए नई कार्यकारिणी निर्विरोध निर्वाचित होने की घोषणा चुनाव निर्णय अधिकारी एडवोकेट जेबी चौहान ने की। कार्यकारिणी में रमेश मेहता अध्यक्ष, एन के इंगले उपाध्यक्ष, अनिल बोबड़े उपाध्यक्ष, महेश चंद्र गुप्ता कोषाध्यक्ष, सुरेश महाले सचिव, मारुति शेंडे सदस्य, राजेश दुद्दलवार सदस्य, बालासाहेब देवलकर सदस्य, मोरेश्वर उपासे सदस्य, मोतीराम पाखरे एवं नागेश घोड़की सहसचिव का समावेश है। स्वामी विवेकानंद ने हमेशा लोगों को ऊर्जावान बनने की सीख दी। वे कहते थे, युवाओं उठो, जागो और तब तक नहीं रुको जब तक लक्ष्य ना प्राप्त हो जाए। जितने अधिक प्रयास करोगे उतनी ही अधिक समृद्धि पाओगे। इस आशय के विचार रजवाड़ा पैलेस में महाराष्ट्र प्रदेश उद्योग व व्यापारी सेल द्वारा आयोजित स्वामी विवेकानंद जयंती एवं राष्ट्रीय युवा दिवस पर विधायक व नगर कांग्रेस अध्यक्ष विकास ठाकरे ने व्यक्त किए। ठाकरे ने कहा कि प्रत्येक व्यक्ति के लिए यह याद रखना होगा कि सभी सफल व्यवसाय नैतिकता की नींव पर आधारित होते हैं। उन्होंने बताया कि उद्योग व्यापारी सेल पूरे महाराष्ट्र में अतुल कोटेचा के नेतृत्व में व्यापारियों हेतु क्रांतिकारी कार्य कर उनकी समस्याओं का निराकरण करेगी। कार्यक्रम में प्रमुखता से पूर्व मंत्री अनीस अहमद, कैमिट के अध्यक्ष व्यापारी नेता दीपेन अग्रवाल, उमेश डांगे, Nagpur चेंबर्स के सचिव तरुण निर्बान, महाराष्ट्र कांग्रेस उद्योग व्यापारी सेल के अध्यक्ष अतुल कोटेचा उपस्थित थे। राष्ट्रीय युवा दिवस के अवसर पर उपराजधानी के सर्वश्री सुदर्शन शेंडे, वरुण पारख, करण पाटनी, अंकित चोखानी को इनके उत्कृष्ट कार्य के लिए सम्मानित किया गया। प्रस्तावना रखते हुए संयोजक अतुल कोटेचा ने बताया कि स्वामी विवेकानंद युवाओं के प्रेरणा स्रोत थे। युवा अपने शहर व देश में अपने व्यापार की उन्नति करें।
बुधवार को मीडिया के सामने विभिन्न विषयों पर चर्चा के दौरान राज्य में असमय वर्षा के कारण किसानों को हुए नुकसान का पंचनामा जल्द करने की मांग भाजपा विधायक व राज्य के पूर्व ऊर्जा मंत्री चंद्रशेखर बावनकुले ने राज्य सरकार से की। बावनकुले ने कहा कि विदर्भ में पिछले तीन दिन से हुई बेमौसम बरसात और ओलावृष्टि से किसानों का काफी नुकसान हुआ है। ऐसे में खेत में लगी फसल, सब्जी पूरी तरह से नष्ट हो गई। इस संबंध में विधायक चंद्रशेखर बावनकुले ने राज्य सरकार से क्षतिग्रस्त फसल का पंचनामा कर किसानों को मुआवजा देने की मांग की। उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे को किसानों की समस्या सुलझाने के लिए प्रयास करना होगा। तीन दिन से विदर्भ में हुई बेमौसम बारिश से किसानों का काफी नुकसान हुआ है। चना, मौसम्बी, तुअर, कपास, सब्जी समेत खेत में लगभग सभी प्रकार के फसल नष्ट हो चुके हैं। ऐसे में ओलावृष्टि होने पर राज्य सरकार द्वारा तुरंत इस समस्या का संज्ञान लिया जाता है और पंचनामा करने के आदेश दिए जाते हैं, लेकिन अब तक मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने क्षतिग्रस्त फसल का पंचनामा करने का कोई आदेश नहीं दिया है। यहां तक कि जिलाधिकारी और पालक मंत्री भी चुप बैठे हैं। आज 15 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के सभी नागरिकों का कोविशील्ड का टीकाकरण NAGPUR महानगर पालिका के साथ साथ सरकारी केंद्रों पर होगा। टीकाकरण का समय शाम के पाँच बजे तक होगा। टीकाकरण के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों पद्धतियों से पंजीकरण किया जा सकता है। इसी तरह ड्राइव इन वैक्सीनेशन केंद्रों पर भी 15 वर्ष और 45 वर्ष से अधिक आयु के सभी नागरिकों को कोविशील्ड के जरिए टीकाकरण किया जाएगा। यह जानकारी चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर ने दी। इसी तरह 15 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के नागरिकों के लिए कोवैक्सीन का पहला और दूसरा dose medical college, doctor Baba Saheb Ambedkar अस्पताल कामटी रोड व स्वर्गीय प्रभाकर दटके मनपा महाल रोग निदान केंद्र, एम्स आइसोलेशन अस्पताल इमामवाड़ा, इंदिरा गांधी अस्पताल गांधीनगर, मनपा स्त्री अस्पताल पांच पावली और प्रगति हॉल दिघोरी में उपलब्ध है। हिंदवी स्वराज की स्थापना करने वाले छत्रपति शिवाजी महाराज की माता जीजाबाई की जयंती के अवसर पर राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के शहर अध्यक्ष दुनेश्वर पेठे ने उनकी तस्वीर पर माल्यार्पण कर आदरांजलि अर्पित की। इस अवसर पर शेखर सावर बांधे, वर्षा शामकुले, महेंद्र भांगे, श्रीकांत घोगरे, विशाल खांडेकर, प्रमीला टेम्बेकर, सुनील लांजेवार, सुधीर पाटिल, मनीष मोरे, वसीम पटेल, राजू खड़गी, अमित चौहान, शेखर पाटिल, राजेश फुले आदि पदाधिकारी एवं कार्यकर्तागण उपस्थित थे। स्वामी विवेकानंद की जयंती और युवा दिवस के अवसर पर NAGPUR महानगर पालिका द्वारा अंबाझरी ओवरफ्लो पॉइंट के पास स्वामी विवेकानंद की प्रतिमा के नीचे एक प्रदर्शनी का लोकार्पण किया गया। इस अवसर पर महापौर दयाशंकर तिवारी ने घोषणा की कि नागरिकों के लिए प्रदर्शनी शुरू हो गई है। इस अवसर पर उपमहापौर मनीषा धावड़े, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ NAGPUR महानगर के संचालक राजेश लोया, मनपा खेल समिति सभापति प्रमोद तभाने, नगर सेविका वर्षा ठाकरे, नगर सेविका डॉक्टर परिणीता फुके, आदि मान्यवर उपस्थित थे। महापौर दयाशंकर तिवारी ने कहा कि प्रदर्शनी का उद्घाटन स्वामी विवेकानंद की जयंती के अवसर पर किया गया है, ताकि Nagpur में युवा पीढ़ी उनके जीवन से प्रेरणा ले सके। स्वामी विवेकानंद की प्रतिमा के नीचे स्वामी विवेकानंद की पूरी जीवनी को दर्शाते हुए भित्ति चित्र रखे गए हैं। प्रत्येक भित्ति चित्र के नीचे एक टीवी स्क्रीन की कई घटनाओं की कहानियां श्रव्य दृश्य माध्यम से देखी और सुनी जा सकती है। इस बहुरंगी भित्ति चित्र को Nagpur के कलाकारों ने बनाया है। यहाँ 17 टीवी स्क्रीन लगाई गई है और नागरिक एक ही समय में प्रत्येक स्क्रीन पर अलग-अलग कहानियां देख और सुन सकते हैं। मद्रास रामकृष्ण मिशन ने स्वामी जी की जीवनी पर एक डिजिटल कहानियों का संग्रह बनाया है। इसमें 36 कहानियां शामिल है।
तो nagpur_HULCHAL में आज इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews। नमस्कार।